Hello students, Unique World of Living Organism का पार्ट थर्ड मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि पार्ट वन और पार्ट टू आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा बच्चों। और ये जो पार्ट थर्ड है ये और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है बच्चों, इसलिए आप इसको और भी ध्यान से सुनिए। Mother said to Dimple and Chandar, mother ने डिम्पल और चंदर से कहा, see ants do their work at home collectively. देखिए कि देखो चींटियाँ किस तरह से एकजुट होकर अपना काम करती हैं। You should also work together, आपको भी एक साथ काम करना चाहिए। On the basis of their duties. अब देखिए इनके ड्यूटीज़ के आधार पे इनको तीन भागों में बांटा जाता है बच्चों। Ants are called queen ant, worker ant and soldier ant. देखिए इनमें से एक क्या होती है, क्वीन एंट होती है जिसको रानी चींटी बोलते हैं, और सेकंड है वर्कर एंट जो कि इनका काम करती रहती है, and soldier ant. Soldier ant होती है बच्चों जो इनके जो एग्स होते हैं उनकी रक्षा करते हैं ये। सॉल्ट और सॉल्ट और salted water is sprinkled to disperse ant. देखिए जो सॉल्ट या सॉल्ट का जो पानी होता है वो इनके ऊपर छिड़क दिया जाता है। जहाँ कहीं भी हम देखते हैं बहुत सारी एंट है, आप वहाँ पे थोड़ा सा सॉल्ट डाल दीजिए, थोड़ी देर में वहाँ से एंट जो है सारी गायब हो जाएंगी। These days insecticides is also use to disperse ant. आजकल जो है हम कई कीटनाशक का भी यूज़ करते हैं चींटियों को भगाने के लिए। This is harmful for harmful for us too, लेकिन ये हमारे लिए भी बहुत नुकसानदायक हो सकता है। देखिए बच्चों अब इसमें ये एक चार्ट दिया हुआ है, इसमें आपको बता रहा है कि एंट्स का क्या-क्या काम होते हैं, वर्क्स ऑफ एंट्स, और दूसरा पार्ट है name on the basis of work, कि ये जो काम करती हैं उनके अकॉर्डिंग देखिए इनका नाम रखा गया है। नंबर फर्स्ट है टू ले एग्स, यानी कि जो अंडे देती है वो कौन सी चीज कहलाती है चींटियाँ, क्वीन एंट। सेकंड पे है to cake to take care of the eggs, यानी कि जो एग्स की टेक केयर करते हैं, उनकी देखभाल करते हैं, वो कौन होते हैं, worker ant. To protect eggs house security, और जो इनकी हाउस की रक्षा करते हैं और इनके एग्स को प्रोटेक्ट करते हैं वो क्या कहलाते हैं बच्चों, सोल्जर एंट। आपको पता होगा बच्चों सिपाहियों का काम ही क्या होता है, सुरक्षा करना, है ना। आज हमारे जो देश के सिपाही होते हैं वो क्या करते हैं, वो भी बॉर्डर पे बैठ के हमारी रक्षा करते हैं ना। उसी तरह से बच्चों जो सोल्जर एंट होती है वो भी इन एग्स की रक्षा करते हैं। अब ये कह रहा है फाइंड आउट एंड टेल, आप सोचिए और बताइए या आप खुद पता लगाइए कि what are the places around you where there are more number of ants colonies. देखिए ये कह रहा है कि आप भी पता लगाइए कि आपके आसपास में कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पे बहुत सारी चींटियों की कॉलोनीज पाई जाती है। What are the solution to protect food from ants, और हम किस तरह से खाने को जो है चींटियों से बचा सकते हैं। आपने देखा होगा बच्चों, ज़रा सा आप थोड़ा सा कोई मीठा होगा, कोई मीठी चीज़ होगी ना हल्की सी भी, उस पर तुरंत जो है एंट निकल के बाहर आती है, सारी उस मीठे पे चैट जाती है। कई बार आपने देखा होगा चपाती रखी हुई होती है, उनमें भी कभी कभी एंट आ जाती हैं। तो इन सबको हमको इन, इनसे कैसे बचा सकते हैं हम, ये आप लोग सोचिए। Dimple was telling her telling to her mother Dimple अपनी मदर को बता रही है, दादी अम्मा who lives in our neighbourhood हमारे पड़ोस में कौन रहता है? Feed ants with kasar flour mixture in the garden ये पूछ रही है, डिम्पल जो है पूछ रही है कि दादी अम्मा हमारे पड़ोस में कौन रहता है जो है ना कसार कसार बच्चों होता है एक आटे का एक मिश्रण होता है जिसमें घी, शक्कर और आटा मिक्स होता है, तो वो गार्डन के अंदर डाल देती है। Why does she do that वो ऐसा क्यों करती है? मतलब एक दादी अम्मा के लिए पूछ रही है कि वो एक दादी अम्मा रहती हैं कोई, तो वो इस तरह से ऐसा क्यों करती है? वो अपनी मदर से पूछ रही है कि एक दादी अम्मा है हमारे पड़ोस में रहती हैं और वो कसार यानी कि एक मिक्स आटा होता है बच्चों जिसमें घी और शक्कर मिक्स होती है, तो वो गार्डन के अंदर डालती है थोड़ी जगह, तो वो ऐसा क्यों करती है? Why does she do that वो ऐसा क्यों करती है? Mom said to her mother ने कहा some people feed ant by giving them mixture of ghee sugar and flour कुछ लोग होते हैं बच्चों जो कि आटा, घी और शुगर इनका मिक्स जो है एंट को खिलाते हैं। They feel that these living beings should be provided food उनको ऐसा लगता है कि हमको इसको, इनको भोजन उपलब्ध कराना चाहिए। कुछ लोगों की बच्चों धार्मिक आस्था भी इससे जुड़ी होती है। कई लोगों को लगता है कि जिसको मतलब कि जो एंट का जो हॉल होते हैं उसमें ऐसा लगता है कि उनको कि अगर इसमें हम आटा डालेंगे या कुछ मीठा कुछ डालेंगे तो इससे हमको पुण्य प्राप्त होगा। तो इस सोच के पीछे भी कुछ लोग ऐसा करते हैं। फाइंड आउट एंड टेल अब आप खुद सोचिए और बताइए mixture of ghee sugar and flour is given to ants the same way which are the other living creature who are given flour balls जिस तरह से चींटियों को जो है शुगर और घी और आटे का जो मिक्सचर दिया जाता है, उसी तरह से क्या किसी और जो क्रिएचर्स होते हैं, जो जितने भी जीव जंतु होते हैं, उनको भी कोई फ्लोर बॉल्स दी जाती है क्या बच्चों? आपको पता होगा कि हम कई बार आटे की बॉल्स किनको देते हैं बच्चों? फिशेस को देते हैं ना? Yes animals and birds have senses to smell speak see hear and feel too देखिए जो एनिमल्स होते हैं बच्चों, उनमें किस किस तरह के सेंसेस होते हैं स्मेल करने के लिए, बोलने वाले, है ना, देखना, सुनना और फील करना, ये सारे सेंसेस एनिमल्स में भी होते हैं। Birds like eagle hawk vulture ETC देखिए जो बर्ड्स होते हैं जैसे ईगल, हॉक और वल्चर, ये सब एक ही कैटेगरी के बच्चों, लेकिन इनकी प्रजाति अलग अलग है। ईगल आपने देखा होगा ना, चील, बाज और जो गिद्ध होते हैं, Can see their prey from miles away and animals like, क्या ये जो है बहुत दूर से बच्चों, ये जो होते हैं, अम, अ, ईगल, हॉक्स और वल्चर, ये बहुत दूर से अपने शिकार को देख लेते हैं बच्चों, मीलों दूर से जो है किसी भी एनिमल को ये देख पाते हैं। Dogs can hear very soft sound, और जो डॉग्स होते हैं वो बहुत ही धीमे स्वर को भी तुरंत सुन लेते हैं। Some insects can identify their food from smell, और कुछ जो एनिमल्स होते हैं वो अपने भोजन को दूर से ही जो है सूंघ के पता लगा लेते हैं। डिस्कस एंड टेल, अब ये कह रहा है कि इस बारे में आप डिस्कस कीजिए और बताइए। How does the mosquitoes find you, जो मस्कीटोज होते हैं वो आपको किस तरह से फाइंड करते हैं। How do dogs identify anyone, और जो डॉग्स होते हैं वो किसी भी व्यक्ति को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। ये बहुत इंटरेस्टिंग से सवाल होते हैं बच्चों, ये जो आपको इस तरह से पूछे जाते हैं ना बीच बीच में, आपको खुद को इनके जवाब ढूँढने चाहिए बच्चों, क्योंकि ये जो पहले पढ़ाया हुआ होता है उसमें से ही ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तो इसलिए आपको इनके आंसर्स आने चाहिए। Generally the eyes of the birds are on the two sides of their heads. देखिए बच्चों, ये इन्फॉर्मेशन जो है आपको आपके लिए हो सकता है थोड़ी नई भी हो और रोमांचक भी हो, कि जो बर्ड्स होते हैं उनके हेड पे दोनों तरफ जो है आईज होती हैं। Birds can see two different things at one point of time. आपने देखा होगा बच्चों, हम जो है किसी भी चीज़ को देखते हैं तो हमारी दोनों आईज साथ-साथ काम करती है। हम एक बार में एक ही चीज़ को देख सकते हैं, हम दो डायरेक्शन में एक साथ नहीं देख सकते हैं। लेकिन ये जो बर्ड्स होते हैं बच्चों, वो एक ही टाइम में टू साइड में एक साथ देख सकते हैं। The birds whose eyes can not move, देखिए, और जिन बर्ड्स की जो है आइज़ मूव नहीं कर पाती है, generally move their neck to look around. वे क्या करते हैं, चारों तरफ देखने के लिए अपनी नेक को मूव करते हैं। Similarly it is believed that the animals and birds which are active during day time and can identify few colours. देखिए, जनरली ऐसा माना जाता है कि जो बर्ड्स दिन में इजीली देख पाते हैं वो कई कलर्स को पहचान पाते हैं, क्योंकि वो सब चीज़ देखते हैं इसलिए वो हर कलर को पहचानते हैं। And the animals and birds which are active only during night can see everything only in black and white. और जो बर्ड या एनिमल बच्चों सिर्फ नाइट में देख पाते हैं वो सिर्फ ब्लैक एंड वाइट कलर में ही देख पाते हैं। उनको मतलब ब्लैक और वाइट कलर ही समझ में आता है, है ना। मतलब जो नॉर्मल बर्ड्स होते हैं या एनिमल्स होते हैं वो दिन में सब चीज़ देख सकते हैं, तो वो क्या सारे कलर्स को देख पाते हैं, सारी चीज़ उनको कलरफुल नज़र आती है। लेकिन जो बच्चों जैसे आउल हुआ या बैट हुआ, वो सिर्फ नाइट में देख पाते हैं ना, तो वो क्या है सिर्फ ब्लैक एंड वाइट कलर को ही पहचान पाते हैं। उनको हर चीज़ या तो ब्लैक दिखती है या वाइट दिखती है। फाइंड आउट एंड टेल, देखिए सोचिए और बताइए। How do birds warn other birds during the time of crisis.
ये कह रहा है बच्चों कि जब भी कोई बर्ड्स किसी खतरे में होता है, संकट में होते हैं, तो ये किस तरह से अपने जो साथी पक्षी होते हैं या पशु होते हैं उनको किस तरह से अलर्ट करते हैं। How does eagle vulture E T C search for their food. Eagle और वल्चर जो होते हैं वो अपना खाना कैसे ढूंढते हैं। How does fish warn each other to of any danger. और जो फिशेज होती हैं वो एक दूसरे को कैसे अलर्ट करती हैं किसी भी डेंजर से, एक दूसरे को आगाह कैसे करती हैं वो। तो ये कुछ इंटरेस्टिंग से सवाल है बच्चों जिनको आपको सोचना चाहिए और इन पे विचार करना चाहिए। और बच्चों अगर इनमें से कोई ऐसा क्वेश्चन हो जो आपको नहीं आता हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, मेरी हेल्प ले सकते हैं। Some birds make different sounds for different types of danger. देखिए जितने भी बर्ड्स होते हैं बच्चों वो सब अलग-अलग तरीके के डिफरेंट डिफरेंट टाइप के साउंड निकालते हैं जब उनको खतरा महसूस होता है। For example a different sound for a for which is coming flying and a different sound for one coming walking on the ground. देखिए बच्चों एग्जाम्पल के लिए बता रहा है कि जैसे अगर कोई शत्रु ऊपर से उड़ के आ रहा है तो वो अलग साउंड करते हैं, और अगर कोई नीचे चल के आ रहा है ग्राउंड पे, ज़मीन पे, तो ये बर्ड्स अलग साउंड करते हैं। तो ये इस तरह से बच्चों एक दूसरे को अलर्ट करते हैं। Where do the house lizard suddenly go away in winters. ये पूछ रहा है बच्चों कि क्या कभी आपने सोचा है कि सर्दियों के अंदर लिजर्ड कहाँ चली जाती है। Which animal go for a long sleep during some particular seasons. कौन कौन से ऐसे एनिमल्स हैं जो किसी पर्टिकुलर सीजन में एकदम ही गायब हो जाते हैं बच्चों। तो ये भी आपने वैसे पढ़ा हुआ है, एक बार इनके भी आप जवाब खोजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें please. Different animals, birds, insects have different hearing capacity. देखिए जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनिमल्स होते हैं, बर्ड्स होते हैं और जो जितने भी इंसेक्ट्स होते हैं, इनकी सबकी अपनी अपनी अलग कैपेसिटी होती है, हियरिंग कैपेसिटी होती है, मतलब सुनने की कैपेसिटी इनकी सबकी अलग होती है। Bat flies in the night by hearing echo. बच्चों जो बैट होती है वो नाइट में कैसे इजीली फ्लाई कर पाती है, क्योंकि जो उसकी आवाज़ होती है, जो अंदर से वो एक साउंड निकालती है बच्चों, वो साउंड टकरा के उसके पास आता है और उसके ही थ्रू जो है वो आराम से उड़ पाती है। We should work together just like ant. हमको जो है काम हमेशा एक साथ एकजुट होकर करना चाहिए चींटियों की तरह। We should also feed animals also. और हमको जो है एनिमल्स के लिए भी भोजन की व्यवस्था करनी चाहिए, क्योंकि बच्चों वैसे भी देखिए वो बिल्कुल बेज़ुबान होते हैं। आज हमको भूख लगती है तो हम झट से कह देते हैं मम्मा भूख लगी है प्लीज़ खाना दो, है ना। बट एनिमल्स तो किसी से कह भी नहीं सकते। जो देखिए जो पालतू पशु होते हैं उनको चलो ठीक है उनके मालिक टाइम पे खाना दे देते हैं, और जो बेचारे इधर उधर घूमते रहते हैं एनिमल्स, ठीक है उनके पास आज़ादी होती है, लेकिन अगर उनको भूख लग रही है तो ज़रूरी नहीं है उनके पास खाना हो, है ना। तो इसलिए हमको क्या है एनिमल्स के बारे में भी सोच के रखना चाहिए, उनके लिए खाने की व्यवस्था करनी चाहिए। अब ये एक एक्सरसाइज है बच्चों जो मैं आपको दे रही हूँ, और आप कमेंट बॉक्स में इसको आप मुझे सॉल्व करके भी दे सकते हैं। Write down the special qualities of the following animals, birds, insects in the table given. देखिए एक टेबल दी हुई है, मैं नेक्स्ट पेज पे बताती हूँ आपको। इस टेबल को आपको कंप्लीट करना है कि कुछ इंसेक्ट्स और एनिमल्स के नेम इसमें दिए हुए हैं और इनकी स्पेशलिटी और इनकी स्पेशल जो क्वालिटी वो आपको लिखनी है इसके अंदर। देखिए लिविंग बींग्स नेम दे रखे हैं इसमें, वे ऑफ फीडिंग मतलब इनके जो खाने के लिए इनको किस तरह से क्या सोर्स होता है इनके पास, और ये मूव करते हैं या स्विम करते हैं या फ्लाई करते हैं। बर्ड्स, बर्ड किस तरह से इनको ये अपना खाना ढूंढते हैं, और आप बताएंगे इसमें कि मूव करते हैं कि स्विम करते हैं या फ्लाई करते हैं। फायर फ्लाई जो जुगनू होता है बच्चों, जुगनू के बारे में बताइए आप। Fish, peacock, lizard, butterfly, mosquitoes, dogs, इन सब के बारे में बच्चों आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। और आज का ये चैप्टर हमारा यहीं फिनिश होता है बच्चों, और मैं उम्मीद करती हूँ आपको मज़ा आया होगा बच्चों। ओके, आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे अपने कमेंट ज़रूर दें। ओके बच्चों, बाय, टेक केयर।